दोस्तों नमस्कार ये हैं मागदैशन फोर सिविल सर्विशेज मैं अनुराग शोधरी दोस्तों आज के प्रैक्टिस सेट में हम साल्व करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किये जाने वाले UPPCS प्रारंभिक परिक्षा के लिए सामान यद्धिन यानि जनरल स्टडीज के महत्वपोर्ण प्रशनों का प्रैक्टिस सेट ये प्रशन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग तथा अधिनस सेवा चैन आयोग द्वारा आयोजित किये जाने वाले अन्य परिक्षाओं जैसे आरो यारो यानि समिक्षाधिकारी सायक तो आये शुरू करते हैं UPPCS प्रारंभिक परिक्षा के लिए सामान्य अध्यन के महत्वपोर्ण प्रशनों का प्रैक्टिस सेट पहला प्रशन है दोस्तों देखे करो या मरो का संबंध किस आंदोलन से है आपसन है दांडी आंदोलन असहयोग आंदोलन खिलाफत आंदोल में भासड देते हुए गांधी जी ने अपने संबोधन में कहा मैं आपको एक मंत्र देता हूँ करो या मरो जिसका अर्थ है कि हम भारत को आजात कराएंगे या इस प्रयास में अपनी जान दे देंगे अगला प्रशन है दोस्तों किस मिट्टी में कोशिका यानि कैपिलरी सबसे अधिक प्रभावसाली होती है चिकनी मिट्टी पांसु मिट्टी बलूई मिट्टी या फिर लोब मिट्टी तो सही उत्तर है चिकनी मिट्टी दोस्तों चिकनी मिट्टी में 50 प्रतिशत तक चिकनी मिर्दा और 50 प्रतिशत से कम गाद और कुछ बालू पाये जाते है इसमें जल धारण की छमता बहुत अधिक होती है और वायू का आवागमन कम होता है जिससे जल करांती हो जाती है और केसिका के कारण यह प्रक्रिया सुलफता से संपन होती है अगला प्रशन है देखिए निम्नलिखित में से कौन सा सौर मंडल का भाग नहीं है आपको बताना है छुद्र ग्रह धूम केतु ग्रह या फिर निहारिका तो सही उत्तर क्या हो जाएगा निहारिका दोस्तों सौर मंडल का भाग नहीं है क्योंकि सौर्य के चारोर चक्कर लगाने वाले बिभिन ग्रहों धूम केतुओं उलकाओं और अन्य आकासी पिंडों के समोह को सौर मंडल कहते हैं सौर मंडल में संपूर उर्जा का सौर्य होता है निहारिका जो है ये सौर मंडल का भाग नहीं है अगला प्रश्ण है दोस्तों देखे स्वराज दल की अस्थापना किस ने की थी तिलक और चितरंजन दास गांधी और मोतिलाल नहरू गांधी और तिलक या फिर चितरंजन दास और मोतिलाल नहरू ने तो सही उत्तर है चितरंजन दास और मोतिलाल नहरू ने दोस्तों 1923 यानि 1923 में स्वराज दल की अस्थापना चितरंजन्दास और मोतिलाल नहरू ने की थी जब गांधी जी द्वारा असहयोग अंदोलन असमय वापस ले लिया गया तो कुछ युवाओं के द्वारा अंदोलन में ब्रिटिस सरकार की नीतियों का बिरोध करने और अंदोलन जारी रखने के लिए स्वराज दल की अस्थापना की गई थी अगला प्रश्न भूगोल से है देखिए वलन क्रिया किसका पैडाम है और आप जान लीजे प्रिथवी के आंतरिक भाग से छैतिज रूप में परवतों के निर्माड में सहायक संचलन भल को परवती संचलन भल के नाम से जाना जाता है यह बल दो प्रकार से काम करता है पहला तनाव मूलक बल और दूसरा संपीड नात्मक बल जिसके कारण धरातल में संच संवलन और वलन पढ़ जाते है अगला प्रश्न बहुत ही महतुपूर्ण है आपको बताना है कि थियोसोफिकल सोसाइटी की अस्थापना किस ने की थी आपसन है मैडम एचपी बलावर्स की रजाराम मोहन राय महत्मा गांधी या फिर स्वामी विवेकानन तो सही उत्तर है थियोसोफिकल सोसाइटी की अस्थापना मैडम एचपी बलावर्स की ने की थी इसका अंतरराष्टी मुख्याले अड़्यार मद्रास में बनाया गया था अगला प्रश्ण है दोस्तों हिंद महसागर और लाल सागर को कौन जलसंधी जोडती है आपको बताना है देखिए बाब अलमंडेब होरमुज बोस्पोरस या मलक्का तो सही उत्तर है बाब अलमंडेब दोस्तों हिंद महासागर और लाल सागर को बाब अलमंडेब जलसंद जोडती है इसकी स्थिती यमन और जिबूती के मध्य है अगला प्रश्न है दोस्तों इसमें पूछा गया है कि भारत का अधिक्तम गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है आपको बताना है हरियाडा, पंजाब, बिहार और उत्तर प्रदेश तो आप जान लिजे देखे पंजाब, हरियाडा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश ये गेहूं उत्पादक राज्यों में सबसे महत्पून राज्य है और इसमें देखिए भारत का सबसे अधिक गेहूं उत्पादक राज उत्तर प्रतेस है आपसंडी आपका सही उत्तर है अगला प्रश्ण है दोमट यानि लोम मिट्टी का कौन सा कण मिलता है देखिए बालू कण, चिकना कण, पांसु कण या सभी प्रकार के कण तो सही उत्तर है कि सभी प्रकार के कण यानि दोमट या लोम मिट्टी में बालू, चिकना, पांसु सभी कण उपस्तित होते है अगला प्रश्ण है दोस्तों बिस्म में सबसे अधिक लोहा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है भारत, सही उत्तराज, अमेरिका, चीन या रूस तो सही उत्तर हो जाएगा चीन दोस्तों लोह अयस्क उत्पादन में चीन जो है सर्वपर्थम है और ये पहले अस्थान पर है इधर कई वर्सों में चीन के स्थिति खनीजों के उत्पादन में अग्रडी हुई है और कई प्रकार के खनीजों के उत्पादन में चीन सिर्ष अस्थान पर आ गया है अगला प्रश्न है भारती संविधान में संसोधन करके सिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया आपको बताना है बहुत ही महत्पूर्ण प्रश्ण है कि भारती संविधान में संसोधन करके सिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया तो ये है दोस्तों आप जान लीजे भारती संविधान में संसोधन करके 1 अप्रेल 2010 को सिक्षा का अधिकार जोड़ा गया है लेकिन आपके लिए एक प्रश्ण है कि किस संविधान संसोधन के द्वारा भारती संविधान में संसोधन करके सिक्षा का अधिकार जोड़ा गया है तो ये आपके लिए एक प्रश्ण है तिथी मैं बता दिया हूँ 1 अप्रैल 2010 से अगला प्रश्ण बहुत ही आसान सा प्रश्ण है कि भारत में किस तरह की अर्थविवस्था है यानि भारत में अर्थविवस्था का कौन सा प्रकार है समाजवादी, गांधिवादी, मिश्रित या सोतंत्र तो सही उत्तर है मिश्रित यानि मिक्ष्ट एकॉनमी दोस्तों जहां पर जो है सारोजनिक और व्यक्तिगत यानि पबलिक और प्राइवेट दोनों प्रकार के जो आर्थिक छेत्र जहां पर उपस्थित होते हैं उसे मिश्रित अर्थवेवस्था कहा जाता है अगला प्रश्ण है मिनरल्स क्या है यानि खनिज क्या है द्रव, कार्बनिक ठोस, गैस या ये सभी तो अगर हम मिनरल्स का वर्गी करण करेंगे तो कई प्रकार के खनिज उपस्थित होते हैं इसमें जो है कार्बनिक ठोस में लौह, अभरक, अल्यूमिनियम, बाकसाइड आ अगला प्रश्ण है दोस्तों देखें पौधे जो नमक यूक्त मिट्टी में उगते हैं उनको क्या कहते हैं जीरोफाइड, हाइडरोफाइड, हैलोफाइड या सेक्यूलेंट, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा हैलोफाइड दोस्तों आप जान लीजे ऐसे पौधे, जो सी पाउधों को जीरोफाइट्स कहते हैं और जल में उगने वाले या तैरने वाले पाउधों को जलोद भी दिया हाइड्रोफाइट्स कहा जाता है अगला प्रशन है दोस्तों 2G स्पेक्ट्रम में अक्षर G किस शब्द के लिए प्रियुक्त होता है G for Global, G for Government, G for Generation या G for Google तो 2G स्पेक्ट्रम, 3G स्पेक्ट्रम में जो G सब्द है वो जन्रेशन यानि पीड़ी के लिए प्रियुक्त होता है वर्तमान में 3G, 4G, 5G जो है तकनीक लांच कर दी गई है यानि जो भी अगला 5G, 6G होता है ये दोस्तों अपनी पुरानी पिड़ी से कुछ उन्नत सुभिधाएं रखता है अगला प्रशन है पर्यावरण यानि इन्वाइमेंट किस से बनता है आपको बताना है जीवी घटकों से, भू आकरतिक घटकों से, अजैव घटकों से या उपर यूगत सभी से तो सही उत्तर आप संडी उपर यूगत सभी से पर्यावरण एक अविभाज्य समश्टी है और भौतिक, जैविक और सांस्कृतिक तत्तों आले पर्यावरणिक क्रियासेल तंत्रों से इसकी रशना होती है इसमें देखिए भौतिक रूप में अस्थल, जली, वजलवाय, मिर्दा, सैल, मानो, सांस्कृतिक तत्तों में आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक ये सभी पर्यावरण के अंतरगत शामिल होते हैं अगला प्रशन हैं दोस्तों देखिए प्रकास संसलेशन जिसको की फोटो सिंथेसिस कहा जाता है ये कहां होता है नूकलियस में, माइटो कांट्रिया में, क्लोरो प्लाष्ट में या पर आकसी सोम में तो सही उत्तर है क्लोरो प्लाष्ट में दोस्तों प्रकास संसलेशन की क्रिया में हरे पौधे सूरे के प्रकास को विकिरण उर्जा के रूप में प्राप्त करते हैं और क्लोरोफिल के उपस्थिती में कारवन डायकसाइड और जल द्वारा भोजन का निर्मार करते हैं और ये प्रक्रिया क्लोरोप्लाष्ट में कुणर सिंग 1857 की करांती के एक महतपूर करांती कारी नेता थे वे बिहार राज में आरा इस्थेत जगदीश पुर्रियासा से संबंधित थे उन्होंने रियासत के राजा सुप्रबंध के मुद्दे पर अंग्रेजों के विरुध युद्ध किया और विद्रोहियों को नेत रित्व प्रतान किया था अगला प्रेशन है दोस्तों डूरंड कप किस खेल से संबंधित है आपको बताना है फुटबाल, पोलो, क्रिकेट यहा은 की तो यह बहुत ही मोहतपूर है डूरंड कप फुटबाल से संबंधित है फुटबाल का जन्म इंग्लेंड में हुआ है औ और भारत का पहला फुटबाल कलब डल होजी कलब था बिस्व की सबसे बड़ी फुटबाल संस था इंटरनेशनल फुटबाल एसोसियेशन यानि फीफा है जिसका मुख्याल है पेरिस यानि फ्रांस में इस्थित है अगला प्रश्ण है दूस्तूं भारत वर्स में सबसे पहले दूर्भाष यानि टेलीफोन का प्रादुर्भाव किस वर्स हुआ था तो उत्तर है 1881 आप संडी भारत में सबसे पहले दूर्भाष का प्रादुर्भाव 1881 में हुआ था अगला प्रश्न है दोस्तों निमनलिखित में से कौन शा सहर किसी देश की राजधानी नहीं है देखे केनबरा, सीडनी, बेलिंगटन या रियाद तो सही उत्तर क्या हो जाएगा देखे सीडनी, आप जान लीजे दोस्तों सीडनी शहर आस्टेलिया के नियू साउथ वेल्स परांत में है आस्टेलिया की राजधानी केनबरा है, सौधी अरब की राजधानी रियाद और नियू जिलेंड की बेलिंगटन है सिडनी जो है ये आश्टेलिया का महतपोर्ण शहर है ये किसी देश की राजधानी नहीं है अगला प्रशन है दोस्तों कौन सा दिवस डाइबेटीज दिवस या मधुमेह दिवस के रूप में मनाय जाता है तो मधुमेह के प्रति जाग रूपता और लोगों के स्वास्त के प्रति सचेत करने के लिए प्रति वर्श 14 नवंबर देखिए आप संधी आपका सही उतर है 14 नवंबर को डाइबेटीज दिवस के रूप में मनाय जाता है 14 फरवरी बेलेंटाइन डे 14 सितंबर विस्व बंधुत्व और छमाय आचना दिवस के रूप में मनाय जाता है अगला प्रशन है दोस्तों छेतरफल के करम में भारत के बड़े राज्य कौन से हैं तो आप जानते हैं सबसे बड़ा राज्य भारत का राजस्थान है दूसरे अस्थान पर मध्य परदेश और तीसरे पर महराष्ट है और चोथे अस्थान पर उत्तर परदेश का नंबर आता है तो राजस्थान, मध्यपरदेश, महराष्ट और उसके बाद छेतरफल के आधार पर चवथा राज यूपी है तो याद रखिएगा छेतरफल के करम में तीन बड़े राज राजस्थान, मध्यपरदेश और महराष्ट है भारत का कुल छेतरफल 32,87,240 वर किलो मीटर है और ये विस्व के कुल छेतरफल का मात्र 2.4 प्रतिशत है छेतरफल की द्रिष्टी से भारत का विस्व में साथमा स्थान है जबकि विस्व की कुल जनसंख्या का 17.49 प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवास करती है अगला प्रश्न है दूस्तों अंतराष्टी नयायाले यानि इंटरनेशनल कोर्ट आफ जश्टिस इसका मुख्याले कहां पर इस्थित है तो सही उत्तर है अंतराष्टी नयायाले का मुख्याले हेग नीधर लेंड में है और ये संयुक्त राष्ट की प्रमुख कानूनी या विधिक संस्था है इसे संयुक्त राष्ट के चार्टर के अनुच्छे साथ के अंतरगत प्रमुख अंग के रूप में स्विकार किया गया है इसमें कुल 15 नयाधीस होते हैं जो आमसभा और सुरक्षा परिशत द्वारा अलग अलग चुने जाते हैं इनका कारेकाल 9 बर्स होता है 15 नयाधीसों में से 5 नयाधीस सुरक्षा परिशत के अस्थाई सदस्यों के देशों से होते हैं अगला प्रेशन हैं दोस्तों 1857 के विद्रोह के बाद ब्रेटिस सरकार ने सिपाहियों का इन प्रांतों से चैन किया था कहां से तो आप जान लिजे गोरखा सिख और पंजाबी उत्तर प्रांत से 1857 के विद्रोह के बाद ब्रेटिस सरकार द्वारा सेना के पुनर गठन के लिए पील आयोग यानि पील कमिशन बनाये गया पील कमिशन की रिपोर्ट के आधार पर सेना में भारती सैनिकों की तुलना में यूरोपियों का अनुपाद बढ़ा दिया गया सैनिक की भरती के लिए एक रायल कमिशन गठन किया गया और बड़ी कुटिलता से फूट डालो राज्यकरो की नीति का अनुशरन किया गया और इस नीति के तहत सेना ने गोर्खा सिख और पंजाबी उतर प्रांतों से भरती करना प्रारम किया था अगला प्रश्ण है दोस्तों अशोक के ब्राम्ही अभिलेखों को सबसे पहले किस दे पढ़ा था आपसन है प्रिंसेप, HD संकलिया, SR गोयल या वियन मिस्रा तो सही उतर है जेम्स प्रिंसेप दोस्तों 1750 में ट्रीप हैंथलर ने सबसे पहले दिल्ली में अशोक अस्तमव का पता लगाया लेकिन अशोक के अभिलेखों को सबसे पहले जेम्स प्रिंसेप ने 1837 में पढ़ने में सफलता पाई थी तो याद रखेगा अशोक के ब्राम्ही अभिलेखों को सबसे पहले जेम्स प्रिंसिप ने 1837 में पढ़ा था अगला प्रश्ण है दोस्तों एतमादुद दौला का मकबरा आगरा में किस्त के द्वारा बनवाया गया था तो सही उत्तर है नूर जहां दोस्तों जहांगीर की समय की सबसे उलेखनी इमारत आगरा में बनी एतमादुद दौला का मकबरा है ये चतुर भुजाकार मकबरा है और बेदाक सफे संग मरमर का बना ऐसा पहला मकबरा है जिसमें बड़े पैमाने पर संग मरमर का प्रियोग किया गया है और अलंकरण के लिए इसलामिक भौनों में पहली बार पित्रा दुरा यानि फूफलो वाली आकरितियों को कीमती पत्थरों और बहुमुल्य रत्नों की जड़ावट का प्रियोग किया गया है और इस मकवरे का निर्माड नूर जहाने कराया था अगला प्रश्ण है दोस्तों बिस्व का सबसे उंचा कहा जाने वाला बिस्व स्रांती अस्तूप बिहार में कहा परिस्थित है वैशाली नालंदा राजगीर या पटना तो सही उत्तर है राजगीर में दोस्तों आप जान लिजे राजगीर को गिरिबज्र या राजगीर के निवास रहा है और ग्रिह कूट परवत पर उन्होंने अपने समकालीन मगध नरेश बिम्बिसार को बौध धर्म में दिख्षा दी और यहां निर्मित जापानी मंदिर बिश्व सांती अस्तूप के नाम से विख्यात है और बिहार के वैशाली में अवस्थित बिश्व सांत कौन थे आपको बताना है तो भारती ट्रेड यूनियन का अंग्रेश का आशय अखिल भारती ट्रेड यूनियन का अंग्रेश से है आप सन देखिए बीटी रंदेव सत्यभक्त लाला लाजपतरा या एनेम जोसी तो सही उत्तर आपका हो जाएगा भारती ट्रेड यूनियन कांग्रेस के पहले अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे और इसकी पहली बैठक 1920 में हुई थी तो याद रखिएगा भारती ट्रेड यूनियन कांग्रेस के पहले अध्यवेशन जो 1920 में अजित किया गया था इसकी अध्यक्षता लाला राय के द्वारा की गई थी अगला प्रेशन और आज के प्रैक्टिसेट का आखरी प्रेशन है कि भारत में नारी आंदोलन किसकी प्रेंड़ा से प्रारंब हुआ था देखिए पद्मा भाई रानाडे एनिवेशन्ट सरोजनी नायडू या जोतिवा फूले तो सही उत्तर है पद्मा भाई रानाडे दूस्तों महादेव गोबिंद रानाडे और डाक्टर आत्मा राम पांडूरंग ने बंबई में प्रार्थना समाज की अस्थापना की रानाडे ने अपने सामाजी कारियों के उद्देशे से 1866 में बिधवा आसरम की अस्थापना की और इस कारे म पर अने एक समा सुधारकों ने नारी आंदूलन को प्रारम किया था तो याद रखेगा भारत में नारी आंदूलन पद्मा भाई रानाडे की प्रेणा से प्रारम हुआ था तो दोस्तों ये था आज का प्रैक्टेस एट उत्तर प्रदेश लोग सेवा आयोग यानि UPPSC द् असेटिन प्रोफेसर आदि परिक्षाओं के सामान या ध्यान यानि जनरल इस्टेटीज के लिए ये प्रशन बहुत ही महत पूर्ण है आपको बता दें कि इन प्रशनों का लेवल ऐसे तो बहुत ही आसान है लेकिन रिवाईज ने करने के कारण या फिर प्रशनों पर ध् तयार करना बहुत जरूरी है तो इसलिए ये प्रशनों को तयार कर लिजेगा और जो तथे आपको कठिन लगें उनको अलग से नोट्स के रूप में शामिल करके उसका रिवीजन करते रहिएगा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताइएगा वी